बात एक बहुत रोचक खबर की सियासत से जुड़ी हुई। उत्तर प्रदेश में मोदी का विजय अभियान रोकने के लिए जो विपक्ष ने इंडिया गठबंधन बनाया था, वो अब धड़ाम होता नजर आ रहा है। लोकसभा चुनाव से पहले ही कांग्रेस और अखिलेश यादव के बीच जो दोस्ती थी उसमें दरार आ गई है, खटास पैदा हो गई है और दो, दोनों लोग एक दूसरे को भर भर कर जो कल तक प्रेम मोहब्बत की बातें करते थे, अब उनको गोबर परोसने में लगे हैं। मामला बिगड़ा है मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से, जहां पर कुछ सीटों को लेकर सपा और कांग्रेस के बीच विवाद हो गया और दोनों ने अपने अपने प्रत्याशी खड़े कर दिए। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के अध्यक्ष और नेताओं ने जिस जब एक दूसरे पर आरोप लगाने शुरू किए सपा और कांग्रेस के बीच, तो वो टकराहट बढ़ गई। अब तो मामला ऐसा है कि छोटे भैया नेता भी तो एक दूसरे पर, राष्ट्रीय नेताओं पर आरोप लगा रहे हैं। सीट बंटवारे पर कांग्रेस के नेताओं के बयान से अखिलेश यादव काफी नाराज हैं और इसी नाराजगी में उन्होंने चिरकुट शब्द का भी इस्तेमाल किया। अखिलेश यादव का आरोप है कि इंडिया गठबंधन में हर स्तर पर साथ निभाने का वादा किया गया था, लेकिन कांग्रेस अब इसे लोकसभा चुनाव तक ही सीमित रखना चाहती है। शायद कांग्रेस को यह अहंकार हो गया है कि वो पांच राज्यों के चुनाव में बहुत बेहतर प्रदर्शन करने जा रही है, जिसके बाद वो उत्तर प्रदेश में अपने दम पर तोल मोल करेगी और अखिलेश ना सही तो फिर मायावती सही, वो उनके साथ भी जा सकते हैं। उस पर हम बाद में बात करेंगे, लेकिन पहले बात यह होगी कि कांग्रेस अगर पांच राज्यों का चुनाव जीत भी ले तो उत्तर प्रदेश में उससे कौन सी ऐसी हवा बनेगी जिस पार्टी के पास गांव में बस्ता बिछाने वाले लोग नहीं हैं, संगठन नहीं है, कार्यकर्ता नहीं है, वो पार्टी रातों रात कैसे उत्तर प्रदेश में चमत्कार करेगी? ये किन नेताओं के हवाई पुल के आधार पर अपने दोस्तों को अलग किया जा रहा है, ये कांग्रेस के रणनीतिकारों को सोचना चाहिए। अखिलेश यादव और कांग्रेस गठबंधन के बीच तलखी ने जो समीकरण बिगाड़े हैं, वो सीधा सा फायदा भाजपा को मिलने वाला है और भाजपा जो 75 प्लस का लक्ष्य लेकर चल रही उत्तर प्रदेश में, वो आसानी से इसको पूरा कर जाएगी। जिस कांग्रेस के पास जमीन नहीं है, आधार नहीं है उत्तर प्रदेश में, वो एक नए अध्यक्ष के दम पर बड़ी-बड़ी बातें करके सवा सौ से ज्यादा विधायकों वाले दल को नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है।
दोस्ती बराबर के स्तर पर होती है, जहां जो बड़ा होता है वहां छोटे को झुकना पड़ता है। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस करीब 35 सालों से सत्ता से बाहर है, उसका जनाधार बहुत कम है, लेकिन उनके बयान बहुत बड़े-बड़े हैं। अब बात आती है कि जब ये गठबंधन टूट गया अखिलेश यादव और इंडिया के बीच, राहुल गांधी के बीच, तो फिर कांग्रेस क्या मायावती को अपने साथ लेने की तैयारी में है? उसका एक रास्ता उसके नेता चर्चा में आजकल खुला रखने की बात कहते हैं। लेकिन सवाल यहाँ यह उठता है कि क्या मायावती भी कांग्रेस के साथ गठजोड़ करने को तैयार हैं, या उनका ऐलान है कि हम तो अकेले लड़ेंगे, हम इन किसी भी गठबंधन में, ना एनडीए में ना इंडिया में जाएंगे। तो ऐसे में कांग्रेस किस भरोसे पर अखिलेश यादव से दोस्ती तोड़ने को तैयार है? दूसरा, क्या खाली कांग्रेस के पास ही ये विकल्प है कि वो मायावती से गठबंधन करे? अखिलेश यादव के पास क्या ये व्यवस्था विकल्प नहीं है कि अखिलेश और मायावती भी आपस में गठबंधन कर सकते हैं? इस पे भी कोई रोक तो है नहीं। तो मायावती को भी फायदा अखिलेश से ज्यादा गठबंधन करने में होगा। पिछली बार 2019 में ये लोग लड़ भी चुके हैं उनतालीस उनतालीस सीटों पर। पुराना बुआ भतीजे का एक रिश्ता भी है। ये गठबंधन टूटने की नौबत पे सिर्फ एक कांटा आता है, वो मुस्लिम मतदाताओं का, कि कांग्रेस कह रही केंद्र में हम सरकार बनाएंगे, मुसलमान हमारे साथ आ जाओ। मुसलमान यहाँ SamajwadiParty के साथ जुड़ा हुआ है, उधर आजम खां जेल चले गए, उससे मुसलमान और नाराज है कि भाई कम से कम सपा उनके लिए लड़ती है। अब BJP इसमें दोनों फायदे में है कि भाई ये दोनों जो गठबंधन बना था ये अलग हो गए, मायावती अलग थी, अब हमारा रास्ता एकदम साफ है, दौड़ते जाओ निकल जाओ। तो जब ये सब स्थिति बनेगी आने वाले वक्त में, तो एक और पेच आएगा कि अभी तक उत्तर प्रदेश में जो गांधी परिवार है वो अमेठी और रायबरेली में चुनाव हर बार लड़ता रहा, जीता भी हारा भी, लेकिन सपा ने कभी इनके खिलाफ कैंडिडेट वहां नहीं उतारा। तो SamajwadiParty का जो बड़ा वोट बैंक है वो कांग्रेस को अमेठी रायबरेली में मिलता था। राहुल गांधी पिछली बार हार गए जब कैंडिडेट नहीं उतारा सपा ने, तब भी। अब की अगर उतार दिया तो पिछली बार तो एक रायबरेली जीत भी गए थे, अब की बार पता नहीं जीरो ना हो जाए। राहुल गांधी और सोनिया गांधी के लिए ये लड़ाई फिर रायबरेली अमेठी में बहुत कठिन हो जाएगी। आज जो लोग कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश में चुनाव जीतकर लोकसभा में BJP की सीटें कम करने का दावा कर रहे हैं, उसकी भरपाई अपने आप उत्तर प्रदेश से हो जाएगी और मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने में कामयाब होंगे।